Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने मीन चैप्टर से, यानी कि हमारे mean chapter arithmetic mean chapter से करने वाले हैं corrected mean टॉपिक, जो कि बहुत सिंपल है गाइस और इसका क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में हमसे पूछा जाता है। तो इसे आज हम समझेंगे कि corrected mean होता क्या है, यानी कि हमें corrected mean निकालना है। इसका मतलब हुआ हमने जो पहले मीन निकाला था वो गलत निकाला था, तो अब हमें वही सीखना है। सो गाइस अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हो तो क्या बनता है, सब्सक्राइब करना बनता है। क्यों? क्योंकि आप इसके थ्रू न्यू न्यू वीडियोस आपको मिलेंगी और आपके जो भी डाउट्स है पढ़ाई से रिलेटेड आप मेरे से इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। मेरी आईडी है tabita massey, यानी कि मेरा नेम। ओके, सो अब स्टार्ट करते हैं गाइस हम अपना क्वेश्चन, जिसमें मीन मार्क्स गिवन है हंड्रेड स्टूडेंट्स के फोर्टी, यानी कि हमें मीन गिवन है फोर्टी और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं गाइस हंड्रेड। अब गलती हमसे क्या हुई, it was discovered marks 53 was misread as 83, यानी कि हमारा जो हमने रॉन्ग मार्क्स लिए वो कितने लिए 83, जबकि हमें कितने लेने चाहिए थे 53। ये हमसे गलती हुई है। तो सबसे पहले गाइस गलती का इफेक्ट कहाँ आया होगा, मीन का फॉर्मूला क्या होता है, summation x divided by N. अब हमारा मीन क्यों गलत आया, नंबर तो हमने सही लिए लेकिन जो समेशन लिया उसमें हमने 53 की जगह 83 ले लिया, तो ये तो हमने गलती करी। तो अब उस गलती को हमें करेक्ट करना है। तो सबसे पहले हम समेशन एक्स क्या आ रहा है, आ रहा था वो निकालते हैं। अब देखो मीन हमारा 40 आया था, समेशन एक्स हमें फाइंड आउट करना है, नंबर ऑफ आइटम्स 100 है, समेशन एक्स आ गया 4000, राइट। अब हमें करेक्ट समेशन एक्स निकालना है, यानी कि करेक्ट समेशन एक्स क्या होगा, 4000 तो था टोटल, लेकिन हमने गलती क्या करी उसको सुधारेंगे। हमने 83 ले लिया तो हमें उसे लेस करना है क्योंकि हमें ये नहीं लेना था। हमें लेना क्या है, हमें 53 लेना है, तो हमने उसे ऐड कर दिया। तो हमारा समेशन एक्स करेक्ट कितना आएगा गाइज, इसमें से अगर हम लोग करें तो हमें 30 लेस करने हैं, तो 3970 ये हमारा करेक्ट समेशन एक्स आया है जो एक्चुअल में आना चाहिए था, क्योंकि हमने गलती करी थी तो हमारा गलत समेशन एक्स आ रहा था, तो अब सही आ रहा है। अब हमें अगर मीन निकालना हो करेक्ट तो फॉर्मूला क्या बनेगा, summation x divided by N, N तो हंड्रेड है, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ये कटा थर्टी नाइन पॉइंट सेवन। तो करेक्ट मीन कितना आया हमारा थर्टी नाइन पॉइंट सेवन, राइट। तो अपनी गलती को इसमें सुधारना होता है, जो कि बहुत एक ईजी सा कंसेप्ट है कि जो गलती हमारी अगर समेशन में हुई है तो उसे हमने करेक्ट कर दिया। इस तरीके से गाइज आप बहुत सारे क्वेश्चन बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो और अगर कहीं पर भी कोई भी दिक्कत आती है तो मेरे साथ शेयर कर सकते हो। Thank you.